Hello everyone, today's topic is poets and pancakes by Ashokamitran. आज जो है हम इसके क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि इसी लेसन के जो है फर्स्ट फोर क्वेश्चन मैंने पार्ट वन में डिस्कस किए हैं, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। इस लेसन के अंदर जो है जो है अशोका मित्रन जेमिनी स्टूडियो के बारे में बताते हैं, वहाँ के मेकअप मटेरियल के बारे में बताते हैं। तो चलिए जो है क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, Why was the office boy frustrated? Who did he show his anger on? वो फ्रस्ट्रेटेड क्यों था, उसने अपना गुस्सा किसके ऊपर दिखाया? तो आप क्या लिख सकते हैं, the office boy was not a boy but a man of about forty. वो एक चालीस वर्ष का लड़का था, आदमी था। He was a class four in the Gemini studio. वहाँ पे वो एक पियन था। The makeup of the crowd player was the responsibility of the office boy. वो क्या करता था, मेकअप करता था वहाँ पे जो भी भीड़ का अभिनय करते थे। He had joined the studio to become a star actor or a top screen writer, director or lyrics writer. उसने स्टूडियो ज्वाइन किया था, या तो वो स्टार एक्टर बन जाए या टॉप स्क्रीन राइटर बन जाए या डायरेक्टर बने या लिरिक राइटर्स बने। But he could become none but a makeup man. परंतु वो कुछ नहीं बन पाया, एक मेकअप मैन ही बन के रह गया। इस यही कारण था कि वो फ्रस्ट्रेटेड था या डिसअपॉइंटेड था। He showed his anger on Subbu who was the number two at Gemini studio. वो अपना गुस्सा जो है सुब्बू के ऊपर दिखाता था, जो नंबर दो था जेमिनी स्टूडियो के अंदर। तो आप ये सिंबॉलिक पिक देख सकते हैं ऑफिस बॉय की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who was Subbu's principal? Principal का मीनिंग जहाँ पे होता है बॉस, तो इसका आंसर आप क्या लिखेंगे, Mister S S Vasan the founder of the Gemini Studios was Subbu's principal. Mister S S Vasan जो थे, जो फाउंडर थे जेमिनी स्टूडियो के, वो सुब्बू के बॉस थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Subbu is described as many sided genius, list four of his special abilities. जो uh, सुब्बू है उसको जो है बहुत कई तरीके से उसको वहाँ पे बुद्धिमान माना गया है। तो आप जो इसकी चार एबिलिटीज़ बताइए। Subbu had the ability to look cheerful at all times. उसकी जो एबिलिटीज़ थी खुश रहने की थी। He was very loyal to his boss. वो अपने बॉस के प्रति बहुत वफादार था। He was tailor made for films. Film के अंदर वो अलग अलग काम करने में सक्षम था। He was an amazing actor. वो एक बहुत ज़बरदस्त एक्टर था। He was a very good poet but generally he choose to address his poetry to the masses. वो बहुत अच्छा uh, जो poet था, लेकिन uh, वो जो अपनी पोइट्री है वो आम लोगों के लिए uh, लिखता था। मतलब वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म की फॉर्म जो है पोइम्स उनकी भी रचना कर लेता था, लेकिन आम लोगों के लिए लिखता था। तो नेक्स्ट देखिए question, why was legal adviser refer to as opposite by others? Legal adviser को दूसरे लोगों से अलग क्यों माना गया है? तो इसके आंसर में आप क्या लिखेंगे, The legal adviser was a good for nothing fellow, ये किसी भी तरीके से अच्छा आदमी नहीं था। क्यों? He was a spoil sport, ये रंग में भंग डालने वाला आदमी था। अब ऐसा क्या इसने कर दिया, देखिए इसके अंदर वंस थ्रू हिज फोली, एक बार अपनी गलती के द्वारा he spoil the career of a brilliant actress. एक बहुत, अ, जो ब्रिलियंट एक्ट्रेस है उसका करियर इसने बर्बाद कर दिया। कैसे किया कि इसने एक जो एक बार एक्ट्रेस थी वहाँ पे, अ, जो है ब्लू ओवर होगी सेट के ऊपर, उसको बहुत गुस्सा आ गया, तो उसने प्रोड्यूसर को, अ, जो है, अ, अ, फटकार लगानी शुरू कर दी। तो इसने क्या किया कि जो है सीक्रेटली, अ, रिकॉर्डिंग इक्विपमेंट को ऑन कर दिया, तो वो पूरा रिकॉर्ड कर लिया। जब, अ, ये एक्ट्रेस चुप हुई तब इसने वो चालू कर दिया और एक्ट्रेस जो थी ये सुनकर अवाक रह गई। उस दिन के बाद उसने काम करना छोड़ दिया। तो इसलिए हम इसको कह सकते हैं कि he was a spoil, uh, sport person, मतलब, uh, that was why he was referred to as the opposite of a legal adviser. उसको जो है लीगल एडवाइज़र से अपोजिट ही माना गया है। और मोर ओवर एक बार इसने वहाँ पे फिल्म बनाई और जो फिल्म थी उसके अंदर बहुत सारा पैसा लगा और बाद में, अ, जो है उस फिल्म जो है वो आगे कामयाब नहीं हुई। तो उसके बाद जो है, अ, प्रोड्यूसर को जो है स्टोरी डिपार्टमेंट बंद करना पड़ा और बहुत सारे लोगों को अपनी जॉब भी खोनी पड़ी। तो आगे देखते हैं next question, what made the lawyer stand out from the others at Gemini Studios. जो लॉयर्स था, वकील था, ये दूसरे लोगों से अलग कैसे दिखता था? बड़ी सिंपल सी बात है। The others wore a kind of uniform, दूसरे लोग एक प्रकार की यूनिफॉर्म पहनते थे। It consisted of a khadi dhoti and a white khadi shirt. जो यूनिफॉर्म थी इसमें खादी धोती होती और वाइट खादी शर्ट होती। But the lawyer wore pants and a tie. जो लायर था ये पैंट और टाई पहनता था। Sometimes he wore a coat, वो कोट भी पहनता था। That looked like a coat of mail, वो एक कवच की भांति प्रतीत होता था, इस तरह का कोट। तो आप देख सकते हैं ये एक आदमी है, आप, अ, कंपेयर कर सकते हैं a man in tie, uh, and pant and with coat and a man in dhoti and shirt. Next देखिए, did the people at Gemini Studios have any particular, uh, political affiliations? क्या जो लोग जेमिनी स्टूडियो के अंदर थे उनका कोई जो है, uh, पर्टिकुलर जो है राजनीतिक वो संबंध था? Uh, नो। इसका आंसर आप लिखेंगे the people at Gemini Studio did not have any political affiliations, उनके कोई भी राजनीतिक संबंध नहीं थे। Most of them wore khadi, बहुत सारे जो लोग हैं वो खादी पहनते थे। एंड वर्शिप्ड गांधी जी, और गांधी जी की वो, uh, जो फॉलोअर्स थे, they were all averse to the term communism, वो जो, uh, टर्म कम्युनिज्म थी इसके बहुत विरोधी थे सारे जो लोग थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, why was the Moral Rearmament Army welcomed at the studio? Moral Rearmament Army जो थी इसके अंदर 200 मेंबर्स थे, ये वहाँ पे जेमिनी स्टूडियो में आई और, अ, इन्होंने वहाँ पे दो प्ले, अ, स्टेज किए, एक ठीक है, तो फर्स्ट प्ले था जोथम वैली और सेकंड प्ले था द फॉरगॉटन फैक्टर। और जब इन्होंने वहाँ पे प्ले किए, इनका जो बेसिक, अ, अ, मोटिव था that was the counter movement, uh, Against, अभी can say that counter movement for communism, मतलब उसके अगेंस्ट थी, एक जो इनका था कम्युनिज्म के अगेंस्ट मूवमेंट थी, लेकिन जो है राइटर को ये बात नहीं पता चली, ये बाद में पता चलती है। तो देखिए, लेकिन इनका वेलकम क्यों किया गया? So they were welcomed because they were thought to be a group of international circus. इनको वेलकम इसलिए किया गया क्योंकि इनको इंटरनेशनल सर्कस का ग्रुप माना गया, परंतु इन लोगों का सर्कस से कोई भी लेना देना नहीं था, ओनली डाइनिंग टेबल तक ही ये सीमित थे। They were about 200 members in it, इसके अंदर जो 200 मेंबर थे। They afforded Gemini staff a good diversion from their dull routine. इन्होंने जो जेमिनी स्टाफ को एक मौका दिया उनके डल रूटीन से बाहर आने के लिए। नेक्स्ट देखिए एक क्वेश्चन है, name one example to show that Gemini Studios was influenced by the play staged by MRA, Moral Rearmament Army. एक ऐसी एग्जांपल दिखाइए जिसमें हम कह सकते हैं कि जो जेमिनी स्टूडियोज है वो इन्फ्लुएंस हो गया था जो प्ले थे स्टेज्ड बाय MRA। तो देखिए इसके अंदर एक एग्जांपल है, these plays had several shows in Madras. In plays के मद्रास के अंदर कई शोज होते थे। Along with other people of the city, जो दूसरे लोग थे शहर के उनके साथ, the Gemini family of 600 saw the plays over and over again. Gemini family के जो 600 मेंबर थे उन्होंने इन प्लेस को बार बार देखा। तो इससे क्या पता लगता है कि जो uh, वहाँ के जो लोग थे जेमिनी स्टूडियोज़ के वो भी इससे इन्फ्लुएंस थे। And moreover second thing, एक और भी एग्जांपल है जहाँ पे बुक के अंदर, वो मैंने जहाँ पे राइट नहीं किया है। तो सेकंड एग्जांपल क्या थी जहाँ पे the all the after the visit of MRA, Moral Rearmament Army, after the visit of MRA, all the Tamil plays जितने भी वहाँ पे performed at the Gemini Studio, जितने भी वहाँ पे तमिल प्ले होते वहाँ पे परफॉर्म करते, have the scene of sunrise and sunset white background and a tune played on flute, uh, a background tune played on flute in the manner of the Jotham Veli. जो जोथम बेली उनका नाटक था उसी तरह से वहाँ पे वाइट बैकग्राउंड होती, एक बेयर स्टेज होती और वहाँ पे सनराइज़ का और सनसेट का सीन वैसे ही होता, तो वो सारे वैसे ही किए जाते। तो इससे क्या पता चलता है, this shows that these people were जो है terribly influenced by play staged by MRA। तो इस तरह से हैं ये दो प्ले के नाम लिखे हैं जो इन्होंने वहाँ पे किए थे, जोथम वैली और the forgotten factor by MRA। Next देखिए, who was the boss of the Gemini Studio? Gemini Studio का बॉस कौन था? तो Mister S S Vasan was the boss of the Gemini Studio. आगे देखिए, what caused the lack of communication between the Englishman and the people at Gemini Studio? जो इंग्लिश मैन था और जो पीपल थे जेमिनी स्टूडियो के अंदर, उनके का, अंदर जो है लैक ऑफ कम्युनिकेशन का क्या कारण था, क्या ऐसा था? तो देखिए, the people at the Gemini Studio were dazed and silent because no one knew what the Englishman was talking about. जितने भी वहाँ पे जेमिनी स्टूडियो के अंदर लोग थे, जब वहाँ पे एक इंग्लिश विजिटर आया इसका वहाँ पे बहुत अच्छा स्वागत हुआ और जो इनके फाउंडर थे एस एस वासन, उसने उसके लिए एक बहुत लंबा भाषण पढ़ा। फिर ये जो है ऑडियंस को ये एड्रेस करता है। लेकिन हुआ क्या वहाँ पे जो पीपल जितने भी थे वो डेज्ड, स्तब्ध थे, साइलेंट थे, क्योंकि no one know what the English man was talking. किसी को पता ही नहीं लगा कि वो क्या बात कर रहा था, ऐसा क्यों था। The reason was his accent was totally unintelligible to his listeners. उसका जो बोलने का लहजा था वो जो सुनने वालों उसकी समझ से परे था। तो ये जो कारण था लैक ऑफ कम्युनिकेशन का, मतलब his accent was totally unintelligible to his listeners. Next देखिए question, why is the English man's visit refer to as unexplained mystery. जो वहाँ पे इंग्लिश मैन आया था, अननोन विजिटर आया था, इसको एक अनएक्सप्लेन्ड मिस्ट्री क्यों कहा गया है, इसका क्या कारण है? तो इसके आंसर में आप क्या लिख सकते हैं, nobody knew exactly who this English man was. किसी को नहीं पता था कि ये इंग्लिश मैन कौन है। No one knew what he was talking about. किसी को नहीं पता था कि ये किसकी बात कर रहा है। His accent was totally unintelligible to his listeners. उसका एक्सेंट समझ से बाहर था सुनने वालों की। He went away after an hour without telling anything about himself. वो एक घंटे के बाद वहाँ से चला गया अपने बारे में बिना कुछ बताए। That was why his visit has been referred to as an unexplained mystery. उसकी जो जहाँ पे विजिट थी वो एक अनसुलझा रहस्य बनकर रहेगी। नेक्स्ट देखिए, who was the English visitor to the studio. ये इंग्लिश विजिटर कौन था? तो इसका आंसर क्या आप लिखेंगे, he was Stephen Spender, he was the great poet and essayist. जी हाँ, आप स्टीफन स्पेंडर की पिक भी देख सकते हैं, आपके सामने ये एक पिक है साथ में। नेक्स्ट देखिए, how did the author discover who the English visitor to the studio was. Author को कैसे पता चला कि जो इंग्लिश विजिटर जो स्टूडियो के अंदर कौन था? तो देखिए वहाँ पे जो है कुछ इस इंग्लिश विजिटर के आने के कुछ दिनों के बाद जो ऑथर है उन्होंने द हिंदू के अंदर जो न्यूज़पेपर है एक आर्टिकल देखा, जिसके अंदर जो आर्टिकल था जे द इनकाउंटर की तरफ से था। वहाँ पे इनकाउंटर एक मैगज़ीन है, तो ये इन लोगों ने वहाँ पे एक जहाँ ऐसे जो है कंपटीशन वहाँ पे कम्युनिज्म के अगेंस्ट जो था उसके ऊपर था कि जो ऐसे कंपटीशन होना था कि कैसे कम्युनिज्म के अगेंस्ट वो ऐसे कंपटीशन लिखा जाए। तो ऑथर भी उस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना चाहता था। तो उसने सोचा कि क्यों ना पहले इस मैगज़ीन के बारे में जानकारी ली जाए। तो वो ब्रिटिश काउंसिल लाइब्रेरी जाता है। तो देखिए इसके आंसर में आप क्या लिखेंगे, the author visited the British Council library where he saw the fresh copies of the Encounter. वो ब्रिटिश काउंसिल लाइब्रेरी जाता है जहाँ पे उसको जो है ताज़ा प्रतियाँ मिल जाती हैं द इनकाउंटर की। फ्रॉम इट, इससे पता चला, he found that the English visitor to the Gemini studio was none else but Stephen Spender himself. इसको देखकर उसको पता चला कि जो इंग्लिश विजिटर था ये कोई और नहीं केवल स्टीफन स्पेंडर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, What was the god that failed refer to? The god that failed जो है लेसन के अंत में इसके बारे में बताया गया है। तो ये क्या चीज़ है? तो it refers to the book in which essays were written by six eminent man of the letters. Eminent का मतलब होता है फेमस राइटर्स। यहाँ पे और ये वो बुक है जिसमें एसे लिखे गए हैं अगेंस्ट कम्युनिज्म, कम्युनिज्म के अगेंस्ट लिखे हैं by six eminent man of the letters जो हैं फेमस राइटर्स के द्वारा। One of them was Stephen Spender, उनमें से एक स्टीफन स्पेंडर था। ये बुक uh, किसके बारे में थी? The book brought out the disillusionment of the writers with the wave of international communism. Disillusionment होता है निराशा। ये जो बुक है उनकी जो निराशाजनक वापसी को दर्शाती है या उनकी निराशा को दर्शाती है लेखकों की, with the wave of international communism, जो अंतर्राष्ट्रीय कम्युनिज्म की लहर थी उसके अगेंस्ट। नेक्स्ट देखिए, द ऑथर हैज़, हाँ ये जो क्वेश्चन है अब हम मैं जो डिस्कस करने जा रहा हूँ ये आपकी टेक्स्ट बुक के अंडरस्टैंडिंग द टेक्स्ट में से है ये क्वेश्चन। तो वहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन है, तो फोर क्वेश्चन है, उनमें से फर्स्ट क्वेश्चन है the author has used gentle humour to point out human foibles. Foibles होता है वीकनेस, कमजोरी। हाँ, जो ऑथर है उसने एक बड़े विनम्र तरीके से जो हास्य रस को जहाँ पे प्रयोग किया है इस लेसन के अंदर मानव की जो है वीकनेस दर्शाने के लिए। तो पिक आउट इंस्टेंसेस, ऐसे उदाहरण आप बताएंगे टू शो, हाँ बताने के लिए कि how this serves to make the piece interesting, कैसे उसने इस, इस जो है लेसन को इंटरेस्टिंग बनाया है। तो इसके आंसर में आप क्या लिखेंगे? The author has used gentle humour to point out human foibles. Author ने जो है एक बड़ा जो जेंटल ह्यूमर जो है प्रयोग किया है मानवीय कमजोर वीकनेस को दिखाने के लिए, फॉइबल्स मीन्स वीकनेस। तो ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं। देयर आर सेवरल इंस्टेंसेस, कौन कौन से? तो फर्स्ट इंस्टेंस देखिए, the description of the office boy is quite interesting. जो ऑफिस बॉय है उसकी डिस्क्रिप्शन भी बड़ी रोचक है। क्यों? He used to slap pancake on the faces of players who played the crowd. वो उनके जो भीड़ का लोग करते, भीड़ का अभिनय करते थे उनके ऊपर वो क्या करता था, pancake, pancake उनके चेहरे पे पोत देता था। Even the caricature of Subbu is hilarious. Caricature होता चित्रण, जो सुब्बू का चित्रण है ये भी बहुत हिलेरियस है, मीन्स एक्सट्रीमली फनी, बहुत ज़्यादा मजाकिया है। कैसे? The way he tries to help his principal, मतलब प्रिंसिपल वहाँ जहाँ पे बॉस है, जिस तरीके से वो अपनी बॉस की मदद करने की कोशिश करता है, by offering quick solutions to his problem is quite interesting. हम देखते हैं लेसन के अंदर वो कैसे तैयार रहता है अपने बॉस की हेल्प करने के लिए, एकदम क्विक सॉल्यूशंस प्रोवाइड करता है। जैसे एक बार वहाँ लेसन के अंदर ऐसा वर्णन है कि वहाँ पे एक ऐसा फिल्म के अंदर सीन करना था कि कैसे जो है एक जो है जो रैट का जो है रैट है वो कैसे एक लाइन के बच्चे के ऊपर के कब के ऊपर कैसे जो है प्यार उड़ेलेगा। तो वो सीन, तो सुब्बू के पास आ, पहले उसने चार अल्टरनेटिव बताए, फिर आगे चौदह अल्टरनेटिव लेकर वो तैयार हो जाता था, एकदम उसके पास क्विक सोल्यूशन होता था तो हर चीज़ का। तो ये अपने आप में एक हिलेरियस था, क्वाइट फनी था। The description of legal adviser is also funny, जो लीगल एडवाइज़र है वो भी उसकी डिस्क्रिप्शन भी, भी जहाँ पे बहुत फनी है। Unwittingly he spoils the career of a brilliant actress, अनजाने में ही उसने क्या कर दिया, एक ब्रिलियंट एक्ट्रेस का जो है करियर उसने समाप्त कर दिया। The frustration of the office boy, frustration देखिए ऑफिस बॉय इसके अंदर फ्रस्ट्रेटेड था, क्यों? वो अपना गुस्सा हमेशा सुब्बू के ऊपर शो करता था। The superficial praising of Gandhi ji, Gandhi ji की सुपरफिशियल प्रेजिंग की गई है लेसन के अंदर। हेट्रेड अगेंस्ट कम्युनिज्म, जहाँ लेसन के अंदर हमें बताया गया है कि कम्युनिज्म के अगेंस्ट जो हेट्रेड के बारे में। The visit of M R A and the Stephen Spender, और स्टीफन स्पेंडर का आना, आर सम इंस्टेंसेस, ये सारे उदाहरण हैं। Where the author has incorporated gentle humour, जहाँ पे ऑथर ने जो है जेंटल ह्यूमर को सम्मिलित किया है। तो देखिए आप इसकी इस मान लो आपको कुछ नहीं पता लगता, इसके आंसर में आपने क्या लिखना है। तो एक तो अब जेंटल ह्यूमर की क्या एग्जांपल है, तो सबसे पहले तो ये थी कि वहाँ पे आपकी बुक के अंदर एक लाइन थी ए डिसेंट, हाँ मेकअप आर्टिस्ट जो था, makeup a makeup artist artist turns a decent looking man into a hideous one. जो एक मेकअप आर्टिस्ट था वो एक डिसेंट लुकिंग अच्छे दिखने वाले आदमी को हिडियस वन में, एक घृणित व्यक्ति में बदल देता था। तो एक एग्जांपल तो ये थी। दूसरी एग्जांपल जहाँ पे जो थी सुब सुब्बू की थी, सुब्बू का जो अपने आप में जो है करेक्टर हिलेरियस था, the way he offers quick solution to his boss. और तीसरी एग्जांपल यहाँ पे लीगल एडवाइज़र की थी। लीगल एडवाइज़र क्या था, once through his he his folly he spoiled the brilliant career of an actress. और फिर जो है स्टीफन स्पेंडर था। फिर इसके अंदर ऑफिस बॉय की एग्जाम्पल भी थी। आ, उसका जो एंगर था, उसकी फ्रस्ट्रेशन थी जो इसके अंदर दिखाई गई है, ये सारे जो थे एक जेंटल ह्यूमर की फॉर्म में थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, why was Kothamangalam Subbu considered number two in the Gemini studio. बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में जो है एट मार्क्स का आता है। तो ये आ, कोट ये जेमिनी स्टूडियो के अंदर नंबर टू पर क्यों था? तो देखिए सुब्बू के अंदर बहुत सारी क्वालिटीज़ थी, उन्हीं क्वालिटी से ही के कारण ही ये नंबर टू पर था। मीन्स कि इसमें सुब्बू का करेक्टर स्केच है इस क्वेश्चन के अंदर। तो जो भी उसकी क्वालिटीज़ थी वो हमने सुब्बू की लिखनी है। तो कौन कौन सी थी qualities? Subbu was the number two at Gemini studio, Subbu number दो पर था। He was not highly educated, वो हाईली एजुकेटेड तो नहीं था, but he had the ability to look cheerful at all the times, हर समय वो खुश रहता था। He was loyal to the boss, वो बॉस के प्रति बहुत वफादार था। He could never do things on his own, वो कभी भी अपने तरीके से जो है जो काम नहीं करता था। He was tailor made for films, वो हमेशा जो है फिल्मों में अलग अलग काम करने के योग्य था। He was always ready to help his boss by offering quick solution to his problems, हमेशा अपने बॉस की हेल्प करने के लिए तैयार रहता था। He had a separate identity as a poet, उसकी एक अपनी सेपरेट पहचान भी थी एक poet के रूप में। He was a very good poet, बहुत अच्छा poet था। But generally he choose to address his poetry to the masses, वो आम लोगों के लिए लिखता था। He had also written a novel, उसने एक नॉवल भी लिखा था। He was an amazing actor, वो एक बहुत अमेजिंग ज़बरदस्त एक्टर था। He never aspired to the lead roles, उसने कभी भी जो है श्रेष्ठ रोल की कामना नहीं की। But whatever role he played he performed better than the main players, जो भी वो रोल करता मेन प्लेयर से वो बहुत अच्छे तरीके से करता। He had a genuine love for everyone who met him, जो भी उससे मिलता उनके लिए उसका जो लव है वो सच्चा होता। His house was permanent residence of his relatives and acquaintances, उसका जो हाउस था उसके जो रिश्तेदार और उसके जानने वाले थे उनका परमानेंट निवास स्थान था। He was charitable and liberal, वो हमेशा मतलब लिबरल जो और चैरिटेबल का मतलब ये है दूसरों के लिए जो है उनकी हेल्प करने के लिए और उनको उनको प्यार दिखाने के लिए हमेशा तैयार रहता था। जब ही हैड एनिमीज, फिर भी उसके एनिमीज थे। He never spoke ill of others, कभी भी वो दूसरों के बारे में बुरा नहीं बोलता था। He was always ready to say nice things about everything, हर किसी के बारे में वो अच्छी चीज़ें कहने के लिए तैयार रहता था। So we can say that he was truly a nice character. तो आपने इसके अंदर सुब्बू की क्वालिटीज़ ही लिखनी है। By virtue of this qualities he was number two at Gemini studio. Next question देखिए, how does the author describe the incongruity of English poet addressing the audience at Gemini Studios? Incongruity होते हैं असंगतता, वहाँ पे कैसी इनकॉन्ग्रेटी आ गई, कैसी असंगतता आ गई, कैसा मतलब वहाँ पे ऐसा सामंजस्य नहीं बना वो तो ऐसे जो है जो आ, है जहाँ पे आ, जो इंग्लिश poet वहाँ पे आया था तो उस इनकॉन्ग्रेटी को कैसे डिस्क्राइब करता है। तो Gemini Studios made Tamil films for the simplest sort of people. जो जेमिनी स्टूडियो था ये तमिल फिल्में बनाता था आम लोगों के लिए। In such a studio an English poet came to speak of his own experience. ऐसे स्टूडियो में एक poet आया जो अपने अनुभव के बारे में बताने आया। His accent was unintelligible, उसका जो एक्सेंट था ये समझ से परे था to everyone at the Gemini studio, हर किसी के लिए। No one knew what he was talking about, उसको किसी को भी ये नहीं पता था कि वो क्या बात कर रहा है। So the whole episode was very incongruous, इसलिए पूरा एपिसोड अपने आप में एक असंगत बन के रह गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what do you understand about the author's literary inclinations from the account. ये ashokamitram है, तो हमें जो ऑथर के जो है जो झुकाव के बारे में कैसे पता चलता है, लिटरेरी मतलब कैसे जो है उनकी नॉलेज के बारे में कैसे पता चलता है, उनकी पढ़ाई के बारे में हमें कैसे पता चलता है। तो देखिए the author seems to be a learned person, जो ऑथर है अपने आप में एक लर्नड पर्सन दिखते हैं। कैसे? He understood each and every character thoroughly at Gemini Studios. जो वो जेमिनी स्टूडियो के अंदर जितने भी करेक्टर होते उनको बड़े अच्छे तरीके से वो समझता था, जानता था। He has given the description of various activities of the Gemini Studios very vividly. जहाँ पे ये वर्ड भी आप जोड़ जोड़ सकते हैं, very vividly, V I V I D L Y. उसने जितनी भी डिस्क्रिप्शन थी, वेरियस एक्टिविटीज़ थी जो जेमिनी स्टूडियो की, उसने बहुत अच्छे तरीके से, बहुत स्पष्ट तरीके से उनका जो वर्णन दिया है। We can say that he has mastery over the English language. हम कह सकते हैं कि उसकी इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर मास्टरी थी। So thanks for watching video. इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि इस तरह के जो वीडियो हैं वो बनाने की मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। So have a nice day.